अगले इसी की तरफ आते हैं ब्राजिल में इंसानी बस्तियों को दो इस्सों में तक्सीम किया गया है मर्कूज गुंजान गनी बस्तिया और मुंतेशर दिखरी वी फैली वी बस्तिया ब्राजिल के शुमाल मश्रगी साहिली इलाके में गनी बस्तिया पाई जाती है अबतिधा में यूरप से आए हुई नो आबाद कारों नी ग्राजील के इस समंदरी किनारे पर अपनी अबतिधाई बस्तिया कायम की ये बस्तिया खुसुसी तर पर साहिली इलाकों में कायम की गई इन बस्तियों की तरक्की होने पर ये बस्तिया आगे गुंजान आबादी वाली बस्तिया बन ले इन बस्तियों की तरक्की की असल वज्जेती इस इलाके की मरतूब मौते दिल हावो हवा ना ही इंतियाई सर्दाव हवा ना ही इंतियाई गर्म हावो हवा पानी की दस्तियावी इंसानी जिन्दगी में पानी बहुत जरूरी जरूरत का हामिल है इंसान पीने के इलावा अपनी जिन्दगी की बहुत सारी जरूरियात पानी से पूरी करता है नम्मर तिन पुद्रती वसाइल के जखायर और जेरे काश्ट जमीन इन पुद्रती वसाइल की वज़े से इस इलाके में जगे की किलत के बावजूद काफी घनी और मरकूज बस्तिया पाई जाती है नम्मर जाती है जाती है इसी वज़े से इस इलाकों में इंसानी बस्तिया काफी घनी जो इसे बड़े बड़े शहर वजूद में आए इसी तरह मुंतेशर फैली हुई और छोटी छोटी बस्तियों के इलाके जैसी छोटी बस्तिया हमारे आस पास के इलाकों में देहातों में पाई जाती है इसमें ब्राजिल की बुलंद जमीन शामिल है ये बुलंद जमीन साया बारा से करीब होने की वज़े से इस इस इलाके में बारिश की काफी तक्सीम कम है ये इलाका कहेज़दा इलाकों में शामिल है इसलिए इस इलाकों में जरात की तरक्की काफी कम हुई है और ये इलाके मुंतेशर फैली वी छोटी-छोटी बस्तियों के इलाकों में आते हैं नम्बर दो पर हैं एमेजान लगी की वादी दर्याय एमेजान की वादी में दरिज़े हरारत ज्यादा पाये आता है इस इलाके में बारिज भी ज्यादा होती है इसलिए यहां पर सदा भार ग़णे जंगलाद और पाए जाती है सदा भार और ग़णे जंगलाद होने की वज़े से यह इलाका काफी घंगा और दुष्वार गुज़ार बन गया है इस लाके में कुद्रती जखायर आप गशाषिक हासिल करने में और उनका इस्तेमाल करने में ये घने जंगलात रुकावट पैदा करते हैं इसी तरह इस इस इलाके में गैर सिहत बख्ष आब हुआ भुआ भी मुझूद हैं दरियाई एमेजान की वादी में गयर सिहत बख्ष आवब हुआ दुश्वार गुजार इलाके होने की वज़त